हेलो बच्चों, नमस्कार। आज की जो अपनी क्लास है C programs to print n rows of following pyramids oblique patterns patterns. तो अपन ने है ना इससे पहले जो क्लास ली थी नेस्टेड लूप से रिलेटेड अपन ने टॉपिक पढ़ा था। अब अपन नेस्टेड लूप को कैसे अप्लाई करें, है ना, कैसे इम्प्लीमेंट करें। तो अपन नेस्टेड लूप्स के थ्रू जितने भी आपके Pyramid या पैटर्न्स होते हैं, जिसमें हाफ Pyramid हो सकता है, फुल Pyramid हो सकता है, डायमंड शेप हो सकती है, कई सारे ये न्यूमेरिक वैल्यूज हो सकती है, स्टार से रिलेटेड कई डिफरेंट डिफरेंट टाइप के पैटर्न्स हो सकते हैं। तो ये अपन कैसे डिस्प्ले करें, ये अपन को है ना इस चार तरह के अपने पास ये डिफरेंट डिफरेंट फिगर है। तो इसमें फर्स्ट वाला जो फिगर है इसमें स्टार्स को लेके प्रिंट करना है। सेकंड वाले फिगर में one one two one two three है ना, आपकी जो लाइन चेंज होती है वह हमेशा वन से रहेगी और रेगुलर एक एक वैल्यू बढ़ती भी जाएगी। जैसे यहाँ पे वन आएगा, सेकंड लाइन में टू टू आएगा, थर्ड लाइन में थ्री थ्री आएगा, फोर लाइन में फोर फोर आएगा। तो ये है ना ऐसे लाइन नंबर के हिसाब से वैल्यू चल रही है। यहाँ पे आपके पहले लाइन में वन आ गया, दूसरी लाइन में टू थ्री आ गया, फोर फाइव सिक्स आ गया, तो रेगुलर काउंटिंग है। तो अपन इन पैटर्न्स को कैसे डिस्प्ले करें, तो सबसे पहले इन पैटर्न्स को अगर डिस्प्ले करना हो तो अब देखें अपन इनमें है ना कैसे लॉजिक बनाए या लॉजिक कैसे बनेगा। तो अपन एक पहला एग्जांपल लेके चलते हैं। अब आप जितने भी ये पैटर्न्स देख रहे हो तो इसमें कंसेप्ट क्या है, तो बेसिक कंसेप्ट को अगर अपन समझे समझने की कोशिश करें तो यहाँ पे जो कंसेप्ट रहेगा तो आप देख रहे हो ना इसमें कि पहला जो पहला वाला जो क्वेश्चन है स्टार को लेके, तो लाइन नंबर वन है ना, मैंने कह दिया कि रो नंबर आपका जैसे वन चला, रो नंबर वन आ रहा है तो उसमें आपकी वैल्यू भी वन ही आ रही है, कि वैल्यू भी वन ही आ रही है जैसे, है ना। तो वैल्यू क्या आ रही है, जैसे स्टार आ रही है इसमें, है ना, प्रिंट करवा रहा हूँ स्टार को। फिर अपन रो नंबर टू लेके आए तो वैल्यू कितनी आएगी इसमें, वैल्यू आपकी इसमें टू आएगी। जैसे आप देख रहे हो ना कि लाइन नंबर आपका ये पहली लाइन है, तो I इक्वल वन मान के चले तो I इक्वल अगर वन आ रहा है तो वैल्यू भी वन ही आ रही है, सिंपल सी थ्योरी है। तो एक स्टार आ गया। अब लाइन नंबर टू पे आया मैं जैसे ही, तो लाइन नंबर टू पे आऊँगा तो इसमें वैल्यू भी टू ही आ रही है, तो दो स्टार इसमें अपन प्रिंट करवा दे टू टाइम्स। फिर अपन मैं कहूँ कि तीसरी जो लाइन बनेगी उसमें कितने स्टार आएंगे, तो तीसरी लाइन जो बनेगी लाइन नंबर थ्री बनेगी, तो इसमें आपकी वैल्यू भी है ना इसमें थ्री आएगी, तो इसमें तीन स्टार अपन प्रिंट कर देंगे, है ना। फिर अपन को लाइन नंबर जैसे मैं ऐसे करते करते लाइन नंबर मान लो कि सेवन पे आ गया, तो सेवन लाइन में कितनी वैल्यू प्रिंट होगी, अब एक आइडिया लग गया कि सेवन लाइन में अगर बोलूँगा तो आपका माइंड में है ना सेवन स्टार ही आएंगे।
कि सेवन लाइन अगर मैं बोलता हूँ तो सेवन स्टार आएंगे। अगर मैं लाइन नंबर एन कह दूँ कि लाइन नंबर एन में कितने स्टार आएंगे तो एन ही वैल्यू आएगी। तो यहाँ पे है ना स्टार की एन प्रिंट कर दूंगा, स्टार एन, एन तक, अप टू एन तक। तो अपना ये लॉजिक क्या बना कि लॉजिक बना कि लाइन नंबर जितनी अपन जनरेट करेंगे, है ना, जो भी लाइन अपन प्रिंट करेंगे उस लाइन में उतनी ही वैल्यू आएगी। तो आप कोई से भी फिगर की स्टडी कर लो। कि अपन सेकंड नंबर का जो क्वेश्चन है उसमें भी अपन देखें तो पहली लाइन में जैसे वन आया, दूसरी लाइन में आपकी दो वैल्यू आ गई, तीसरी लाइन में तीन वैल्यू आ गई वन टू थ्री, चौथी लाइन में आपके ना वन टू थ्री फोर आ गया, पांचवी लाइन में one two three four five आ गया। तो जितनी मैं लाइन कहूँगा उतनी ही वैल्यू आएगी। जैसे आपका थर्ड नंबर का जो ये ऑप्शन है, अपना थर्ड नंबर का जो क्वेश्चन है, पहली लाइन में वन आना चाहिए, दूसरी लाइन में दो वैल्यू टू टू आना चाहिए, तीसरी लाइन में थ्री थ्री आना चाहिए, फोर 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 आना चाहिए ना, फिर फिफ्थ नंबर की लाइन में फाइव टाइम्स फाइव आना चाहिए। फिर यहाँ पे देखेंगे फोर्थ नंबर का जो क्वेश्चन है वन आना चाहिए, फिर दूसरी लाइन में टू और थ्री आना चाहिए। यहाँ पे थ्री जैसे ये एंड हो रहा है ना, तो फिर ये नेक्स्ट लाइन में जैसे चेंज करे फोर फाइव सिक्स आना चाहिए। तो यानी कि सिंपल से अपना जो क्वेश्चंस का जो बेस हुआ कि लाइन नंबर उतने ही कॉलम्स में वैल्यू आनी चाहिए, सिंपल सी थ्योरी है। तो लाइन नंबर इक्वल कॉलम्स की वैल्यू, ये अपना एक लॉजिक बन गया। अब अपन है ना इसको कैसे चलाएं, तो ये है ना ये टू डी फॉर्म में चल रहा है अपना। ये अपन इस डेटा को जब प्रिंट करेंगे तो अपन ने ना ऐसे नेस्टेड लूप में डबल डायमेंशनल अपन ने ना एक टेबुलर फॉर्मेट में डेटा को प्रिंट करके देखा था। तो आपका डेटा मान लो ऐसे चल रहा है ये ना, ऐसे। अब ये तुम कहोगे ये क्या है, तो ये मैं कह देता हूँ ये एक मैट्रिक्स फॉर्मेट है। ये ये है ना एक टेबल्स है। तो टेबल्स किससे बनती है, तो टेबल्स आपकी बनती है रो एंड कॉलम से। तो इसको तो अपन क्या बोलेंगे, रो, है ना। इसको तो रो वन बोलूँगा, रो टू बोलूँगा, रो थ्री बोलूँगा, रो फोर बोलूँगा, रो फाइव बोलूँगा, रो सिक्स बोलूँगा, ऐसे है ना चलता रहेगा ये। तो ये रो नंबर वन है ना, रो नंबर आपके one, row number two, row number three, row number four, row number five, row number six. फिर ऐसे ही है ना ये कॉलम्स चलेंगे इसमें, कॉलम, तो कॉलम ये जीरो होगा, ये वन होगा, ये टू होगा, ये थ्री होगा, ये फोर होगा, है ना, ये फाइव होगा, ये सिक्स होगा। अब आपका जैसे रो नंबर है ना वन आया, तो यहाँ पे है ना एक स्टार अपन ने प्रिंट कर दिया। फिर रो नंबर टू आया तो यहाँ पे दो कॉलम्स को यूज कर लिया, जीरो और वन को, है ना, वन टू थ्री फोर मान लो इसको वन कर दो, इसको टू कर दो, इसको थ्री कर दो, इसको फोर कर दो, इसको फाइव कर दो, इसको सिक्स कर दो, इसको सेवन कर दो। तो ऐसे है ना दो लाइन नंबर दो आई मेरी, दो स्टार प्रिंट कर दिया। लाइन नंबर तीन आएगी तो मैं तीन स्टार प्रिंट कर दूंगा। अब अपन को है ना ये एक्टिविटीज कंप्यूटर को समझाएं, तो हमेशा अगर आपको इस तरह के कंट्रोल करना हो कि जितनी लाइन उतनी वैल्यू, तो आपको दो लूप याद रखने हैं। तो एक तो रो के लिए लूप चलाऊंगा मैं, तो एक तो है ना रो के लिए मैं लूप चलाऊंगा, तो यहाँ पे एक है ना आउटर लूप यूज करूँगा। ये हमेशा याद रख लो कि जब भी मैं रो चलाऊंगा तो एक आउटर लूप यूज करूँगा, तो इसका एक कंट्रोल वेरिएबल में है ना यूज करूँगा आई, कंट्रोल वेरिएबल में आई लेके चलूँगा। यहाँ पे कंट्रोल वेरिएबल को आई, आई रो को रेफर करेगा और रो में फिर कॉलम्स चलेंगे, तो एक रो में कितने कॉलम्स चलाओगे, तो फिर अपना ना दूसरा कंट्रोल वेरिएबल आ जाएगा, दूसरा कंट्रोल वेरिएबल हो जाएगा कॉलम्स के लिए अपन यूज करेंगे कि रो में कॉलम्स। तो हमेशा याद रख लो कि जब भी टू डी को अपन है ना डिस्प्ले करें टू डी फॉर्म में, तो अपन को ये ना एक यहाँ पे जे लेके चलूँगा मैं, तो दो लूप चलाएंगे अपन, तो ये इनर लूप में लेंगे अपन, ये ये जो जे वाला लूप चलाऊंगा मैं, ये इनर लूप यूज करूँगा, इनर लूप। तो इन चारों प्रॉब्लम्स के लिए ये ज़रूरी हो जाएगा कि दो नेस्टेड लूप चलेंगे और दो नेस्टेड लूप में ये रूल रूल्स रहेगा कि जितने लाइन आएगी इनर लूप में उतने ही कॉलम चलने चाहिए। तो जो आपका सेकंड लूप जो बनेगा इनर लूप, वो आई पे डिपेंड करेगा। तो अगर मैं रो नंबर को आई से जनरेट कर रहा हूँ, है ना, रो नंबर को मैं आई से जनरेट कर रहा हूँ, तो कॉलम्स आपका जो चलेगा वो कॉलम हमेशा है ना वन से चलेगा। आप देख लो ये है ना वन से ही चलेगा, वन टू आई चलेगा। ये एक ध्यान देने का पॉइंट है, है ना, ये ध्यान देने का पॉइंट है। तो ये तो अपन है ना इनर लूप यूज करेंगे, इनर लूप, और ये अपन है ना आउटर लूप यूज करेंगे। तो अगर ये दो लूप को यूज करना आता है तो और फिर ये ऐसे पूरे आप प्रिंट करवा सकते हो। तो अब ये कैसे प्रिंट करवाएं, तो इसका जो दो कंट्रोल वेरिएबल हो जाएंगे अपने पास, है ना, एक तो आउट आउटर लूप के लिए और एक इनर लूप के लिए। तो इनर लूप को अपन जैसे कॉलम्स को जैसे डिफाइन करेंगे, तो अपने पास है ना इस तरह का डिक्लेरेशन हो जाएगा कि आई हो जाएगा, जे हो जाएगा और एन हो जाएगा। एन अपन है ना रोज के लिए ले रहा हूँ मैं यहाँ पे, नंबर ऑफ रोज, कितनी रो प्रिंट करोगे, पंक्ति मतलब, है ना। आई रो के लिए रो का एक्सेस रहेगा और जैसे कॉलम्स, एक रो में कितने कॉलम्स चलाओगे तो जे एक्सेस करेगा। तो, तो अपना जो लूप चलेगा तो सबसे पहले तो अपन है ना स्कैन कर लेंगे, यहाँ पे स्कैन कर लेंगे, परसेंट डी करके एन की वैल्यू अपने पास आ जाएगी। अब अपन को है ना ये वाला पैटर्न चाहिए, चारों फॉर्मेट चाहिए, तो चारों फॉर्मेट में जो लूप्स को, जो लूप को अपन यूज करेंगे तो ये वैल्यू कितनी आनी चाहिए। तो ये सिंपल सी है कि पहला, पहली लाइन आएगी तो पहला वन टाइम से लूप, इनर लूप वन टाइम्स चलना चाहिए। दूसरा सेकंड लाइन में इनर लूप टू टाइम्स चलना चाहिए। थर्ड लाइन आएगी तो इनर लूप भी थ्री टाइम्स चलना चाहिए। अब अपन क्या चाहते हैं कि स्टार प्रिंट करोगे कि आपका ना ये वन टू थ्री प्रिंट करोगे या थ्री थ्री प्रिंट करोगे, फोर फाइव सिक्स प्रिंट करोगे, तो अपन को है ना उसी के अकॉर्डिंग ये वैल्यू प्रिंट कराने का एक प्रिंट ऑफ स्टेटमेंट चेंज करेंगे। कंट्रोल जो अपन यूज करेंगे वो चारों प्रॉब्लम्स के लिए एक सिमिलर कंट्रोल है। कंट्रोल का क्या मतलब हुआ है कि पहली लाइन है तो उसमें है ना वन ही वैल्यू आनी चाहिए। सेकंड नंबर की लाइन है तो उसमें आपकी सेकंड नंबर की लाइन है तो टू ही वैल्यू आनी चाहिए। अगर थर्ड नंबर की लाइन आ रही है तो थ्री वैल्यू आनी चाहिए। फोर्थ नंबर की लाइन आ रही है फोर्थ वैल्यू आनी चाहिए। तो ये सिमिलर है चारों में, ये है ना लूप का कंट्रोल्स। तो वैल्यू कैसे कितनी प्रिंट करवानी है लाइन में, तो सिमिलर टाइप एक मतलब सबका चारों का एक सिमिलर लूप यूज करूँगा। और प्रिंट ऑफ में डिफरेंट डिफरेंट है ना, अपन को चेंज करेंगे वैल्यूज को। अगर स्टार चाहिए तो डायरेक्ट प्रिंट में स्टार प्रिंट कर देंगे, वन टू थ्री चाहिए तो फिर अपन देखेंगे कौन से लूप से वैल्यू जनरेट हो रही है। तो अपन को है ना एक, एक प्रोग्राम्स आएगा तो चार प्रॉब्लम्स हो गई। अब तो अपन को सिंपल सा है कि ये अपन कैसे लूप चलाए। अब देखो लूप चलाऊंगा मैं सिंपल सा फोर लूप चला रहा हूँ मैं ना, मतलब ये फोर लूप चला दिया मैंने आई इक्वल वन से, है ना। कब तक चलाऊँ इसको कि कितनी रो बनाओगे या एन यहाँ से आया तो इक्वल रो तक चला दिया, इसको एन तक चला दिया मैंने, एन और आई प्लस प्लस। फिर ये तो है ना क्या करेगा, तो ये रो जनरेट करेगा, ये, ये मैं रो के लिए यूज करूँगा, रो जनरेट करेगा, है ना, रो जनरेट करेगा। अब इस लूप में अपन है ना क्या लिखे कि ये आउटर लूप है, तो ये क्या करेगा वन टू थ्री फोर फाइव ऐसे लाइन नंबर जनरेट कर देगा। तो इससे लाइन नंबर आ जाएगी, तो लाइन नंबर वन आएगी। अब वन का क्या करें, तो वन का वन आ रही है लाइन नंबर, तो वन स्टार प्रिंट करो। लाइन नंबर फिर टू आ रही है तो टू स्टार प्रिंट करो। अब प्रिंट कैसे करेंगे, तो प्रिंट के लिए फिर अपन दूसरा लूप चलाएंगे। तो जे को कहाँ से शुरू करूँगा, वन से। कितना चलाऊंगा जे को, कि जे चलेगा कितनी वैल्यू प्रिंट करोगे, आई। तो आई है ना यहाँ से चल रहा है ये आई, तो आई को मैंने सीधा ही आई की वैल्यू जो भी आएगी वो यहाँ पे यूज कर लिया, आई की वैल्यू यहाँ पे आई को यूज किया कंडीशन में, फिर I plus plus, J plus plus, J plus plus. तो ये अपना है ना ये वाला एक फॉर्मेट रहेगा कि अगर ये आता फिर अपन को है ना ये एक रो, रो में है ना ये कोल, ये रो में कॉलम्स में वैल्यू प्रिंट करेगा रो के लिए, तो ये वैल्यू प्रिंट इन रोज, तो ये कितने कॉलम्स बनाओगे एक रो में। फिर ये जब प्रिंट हो जाएगा पूरा, ये कंप्लीट एक लूप चल जाएगा, उसके बाद अपन है ना लाइन चेंज करेंगे, यहाँ पे लाइन चेंज करेंगे, क्योंकि ये लाइन भी तो है ना, अलग अलग लाइन में अलग अलग अपन की काउंटिंग आनी चाहिए स्टार की। तो ये लाइन चेंज करूँगा मैं, तो ये लाइन चेंज आउटर लूप का पार्ट होगा, तो ये इनर लूप हो जाएगा, ये वाला इनर लूप हो गया है ना, और ये आउटर लूप हो गया। और ये करेगा क्या, अपन को यहाँ पे जो भी चाहिए ना अपन को, जैसे प्रिंट कर दिया मैंने, स्टार प्रिंट कर दिया यहाँ पे, फिक्स कर दिया, तो स्टार प्रिंट कर देगा ये। अगर मैं इसको चेंज कर दूँ, इसको अगर अपन ने चेंज कर दिया, इसकी जगह जैसे मैंने प्रिंट कर दिया है ना, परसेंट डी करके और जे प्रिंट करवा दिया सपोज, तो जे प्रिंट करा दिया तो ये जे की वैल्यू है ना क्या बन रही है, तो ये इस तरह से प्रिंट कर देगा, वन आएगा, फिर वन टू आएगा, वन टू थ्री आएगा, इस तरह से। अगर मैं इसको चेंज कर दूँ प्रिंट करके, अपन ने इसको प्रिंट को अपन ने फिर रिप्लेस कर दिया परसेंट डी करके, मैंने ना यहाँ पे आई लिख दिया। अब ये आई है ना क्या लेके आया, वन टू थ्री फोर, तो जे लूप में आई की वैल्यू क्या रहेगी, तो ये सिंपल सा वन प्रिंट करेगा, वन ये टू टू प्रिंट करेगा, टू करेगा, फिर ये थ्री करेगा, है ना, ये थ्री करेगा, ऐसे नेक्स्ट लाइन में फोर कर देगा। अगर मैं फिर यहाँ पे मान लो कि अपन को एक काउंटिंग चाहिए, अब मान लो कि मैं टी इक्वल वन ले लूँ, है ना, और फिर यह टी प्लस प्लस को प्रिंट करा दूँ यहाँ पे प्रिंट में, प्रिंट में प्रिंट अप में टी प्लस प्लस करा दूँ, तो फिर ये आपका फोर्थ नंबर का ऑप्शन डिस्प्ले कर देगा। तो अपन को करना कुछ नहीं है, ये लूप कैसे कंट्रोल करें, तो अपन को तो वैल्यू के कितनी बनानी है, है ना, रोज में कितनी वैल्यू बनानी है, तो इनर लूप को कंट्रोल करना है। और प्रिंटिंग क्या चाहते हो, तो प्रिंट स्टेटमेंट चेंज करना है। तो अगर एक प्रोग्राम आता है तो आप बहुत सारे प्रोग्राम्स बना सकते हो। तो इन प्रोग्राम्स का है ना एक बेसिक लॉजिक, एक प्रोग्राम्स का लॉजिक अगर आएगा तो ये चार लॉजिक आपके क्लियर हो जाएंगे। बस ध्यान देने का पॉइंट ये रहेगा कि ये वैल्यू कैसे बनेगी। तो ये वैल्यू जैसे ये है ना, इनर लूप में क्या वैल्यू चलेगी, तो ये सिंपल सा इसका ये लॉजिक हुआ कि अपना है ना आई जैसे आउटर लूप से एन की वैल्यू मैंने फाइव दे दी सपोज, ठीक है ना, तो आई का मान ये लेके आएगा one two three four five, ये तो आई से जनरेट करेगा, तो ये तो चलेगा आपका आउटर लूप। सिंपल सा एक लॉजिक ऐसे बनाए ना। फिर अपना मान लो कि अब आई का मान जैसे ये आ गया, फिर आई का मान ये वन लेके आया पहला राउंड, तो जे चलेगा वन से वन, वन से वन। फिर आई का मान मान लो ये टू लेके आया, आई का मान टू लेके आया, तो जे चलेगा वन से लेके दो तक। फिर आई का मान ये तीन लेके चला कंट्रोल है ना, तो जे चलेगा वन से थ्री तक। फिर आई का मान फोर लेके आया तो जे चलेगा वन से फोर तक। फिर आई का आई का मान फाइव लेके आया तो जे चलेगा वन से फाइव तक। तो ये है ना जे का मान क्या बना, वन और टू बना है ना, पहले तो वन से वन तक चला ये है ना, तो वन वन बना यहाँ पे। फिर यहाँ पे जे का मान क्या बना, वन और टू बना।
या तीसरी आई का मान जब तीन आएगा तो जे का मान क्या क्या बनेगा, वन टू थ्री बना। जब जे का मान यहाँ पे अगर आई का मान फोर आएगा तो जे का मान क्या बनेगा, वन टू थ्री फोर। फिर जे आई का मान फाइव आएगा तो जे का मान क्या बनेगा, one two three four five. तो जे है ना इंक्रीमेंट बढ़ता जाएगा। तो जे क्या करता है, रो में वैल्यू प्रिंट करेगा, कॉलम्स में रो के अंदर कॉलम्स जनरेट करेगा कि कितनी रो, कौन सी रो में कितनी वैल्यू बनानी है। तो जितना आई आएगा जे उस पर डिपेंड करेगा। तो आई का रोल इनर लूप में जे की जो कंडीशन है वो उस पर डिपेंड करेगा, मतलब कि आई का इफेक्ट कर रहा है, इनर लूप को इफेक्ट करता है। इनर लूप कितना चलना चाहिए तो इनर कंडीशन से पता चलेगा अपन को। तो इसका लॉजिक ऐसे बना सकते हैं अपन। अब इस प्रोग्राम को अपन, इस प्रोग्राम्स को एक एज ए प्रैक्टिकली अपन देखें एक बार इसको। तो यहाँ से मैं इसको है ना मिनिमाइज करके सी के उसमें जा रहा हूँ मैं, देव सी के अंदर, देव सी प्लस प्लस का कंपाइलर यूज करूँगा मैं यहाँ पे। तो यहाँ पे आप देव सी में आ जाओ, यहाँ पे डबल क्लिक करूँगा देव सी प्लस प्लस पे तो ये खुल जाएगा अपना देव सी प्लस प्लस का कंपाइलर। हम्म, ये खुल गया। अब यहाँ पे फाइल में गया, एकदम न्यू फाइल ले लेता हूँ मैं, सोर्स फाइल, ये अपनी फाइल खुल गई, ठीक है ना। अब अपन प्रोग्राम बनाएंगे तो सबसे पहले तो स्टार का पैटर्न डिस्प्ले करना चाहेंगे अपन। तो सबसे पहले तो आप हेडिंग दे दो डिस्प्ले, है ना, या प्रिंट लिख सकते हो display pattern, P A double T E R N, patterns of star. Star का अपन ये है ना यूज करते हुए, तो अपन यहाँ अगर इसका वो भी देना चाहें तो आप ऐसे दे सकते हो, जैसे मैंने स्टार है ना सैंपल भी देना चाहूँ, सेकंड लाइन में दो स्टार आने चाहिए, थर्ड लाइन में आपके है ना तीन स्टार आने चाहिए, फोर्थ नंबर की लाइन में चार स्टार आने चाहिए। फिर यहाँ पे स्टार और ये क्लोज कर दिया आपने, है ना, ये तो कमेंट्स हो गया। तो ये चार है अपन प्रोग्राम्स बनाना चाह रहे हैं। फिर इसके बाद में ये तो कमेंट्स हो गया। लाइब्रेरी फाइल को यूज करो, तो लाइब्रेरी फाइल कैसे यूज करेंगे, हैश इंक्लूड, कौन सी आएगी, S T D I O dot H, library file होगी मेरी। फिर अपन क्या लिखेंगे, इंटीजर। अगर आप टर्बो सी करते हो तो वॉइड मेन भी लिख सकते हो। अपन कौन सा कंपाइलर यूज कर रहा हूँ मैं, Dev C plus plus five point double one इसका वर्जन है। तो इंटीजर मेन, ये मेन है ना, अब अपन ने लिख लिया, ठीक है ना। मेन का बिगिन होगा, फिर अपन यहाँ वेरिएबल का डिक्लेरेशन करेंगे, इंटीजर आई जे और एन, एन है ना नंबर ऑफ रो के लिए लिखूंगा मैं। फिर यहाँ पे लिखूंगा print of enter the number of line, number of rows, numbers of rows, कि कितनी रो प्रिंट करोगे, ठीक है ना।
फिर यहाँ स्कैन करूँगा, स्कैन अप इंटीजर डेटा है तो इंटीजर डेटा के लिए ना कोटेशन में format specify character D use होगा। फिर इसके बाद में कोमा, फिर एंड के साथ में है ना एड्रेस ऑफ ऑपरेटर, फिर यहाँ पे सेमी कोलन लगाएंगे अपन। अब अपन को है ना ये कितनी रो चाहिए, इस फिगर की कितनी रो बनानी है वो संख्या आई है। अब बनाएंगे कैसे, तो अब फॉर लूप से है ना अब जनरेट करो कि एन का मान कितना है, एन, एन जो भी आए ना वो आई, आई को वहाँ तक लेके चलेंगे अपन एन तक। तो N less than equal N और I plus plus, I plus plus, इसका बिगिन करूँगा मैं, ठीक है ना। अब इसके ये हो गया कि आपके रो जनरेट करेगा वन टू थ्री फोर फाइव। तो आई का रोल ये रहेगा कि वन आएगा, वन आएगा तो आप फिर कॉलम्स में वन वैल्यू प्रिंट करो, फिर आई का मान टू आएगा तो दो वैल्यू प्रिंट करो। तो आई का रोल सेकंड लूप का, सेकंड लूप में कंडीशंस में आ जाएगा। तो यहाँ फॉर लूप चला रहा हूँ मैं, तो इसका मैं कंट्रोल जे, जे यूज कर रहा हूँ, जे इक्वल वन। अब जे कितना चले, बस ये सोचने का एक पॉइंट है। तो जे चलेगा, आई पे डिपेंड कर दिया मैंने, और मैंने यहाँ पे कर दिया जे प्लस प्लस। तो ये इनर लूप है ना, जे आई पे डिपेंड करेगा। अब जे लूप में क्या चाहते हैं अपन, तो यहाँ मैं चाह रहा हूँ प्रिंट ऑफ, प्रिंट ऑफ में ना क्या चाहते हो कि स्टार, तो ये स्टार लिख, स्टार एक स्पेस दे दिया मैंने, ठीक है ना, सेमी कोलन। फिर जब ये इनर लूप फिनिश हो जाएगा तो फिर अपन है ना लाइन चेंज करेंगे। जैसे इनर लूप खत्म होगा लाइन चेंज करो, फिर नेक्स्ट रो में चले जाओ। तो लाइन चेंज करेंगे तो उसके लिए क्या होता है, बैक स्लैश एन, ये लाइन ब्रेक करेगा, ये लाइन ब्रेक करेगा। फिर ये आपका ये ना आउटर लूप का क्लोज हो गया। तो ये आपका इनर लूप हो गया। इनर लूप में ओनली सिंगल स्टेटमेंट है, तो आप चाहो तो ब्रेसेस को हटा भी सकते हो। और आउटर लूप का ये बिगिन है और आउटर लूप का ये क्लोज हो गया, है ना। आउटर लूप में ही है ना न्यू लाइन आ रही है, न्यू लाइन को चेंज करके फिर दूसरी लाइन में ये आई को इंक्रीमेंट करके दूसरी लाइन में आएगा। फिर ये अपना ये प्रोग्राम पूरा है ना कंप्लीट हो गया ये। अब इसको अपन सेव कर लें, पिरामिड के नाम से कर लेता हूँ मैं सेव, फाइल में गया सेव कर लिया मैंने इसको, ठीक है ना। इसको मैंने पी वन के नाम से सेव कर लिया, सेव। अब इसको अपन रन करवाएंगे तो एग्जीक्यूट है ना, या एफ नाइन कर सकते हो, कंपाइल, कंपाइल एंड रन है ना, एफ इलेवन है। तो यहाँ पे देखोगे तो ये नंबर ऑफ रोज, अब नंबर ऑफ रो मेरे को मान लो कि सेवन रो चाहिए, तो मैं देखूंगा तो ये सेवन आए, सेवन रो में ये पूरा कंप्लीट डायग्राम आ गया। तो आपका ये रिजल्ट आ गया। देखो मैंने सेवन दिया तो ये सेवन पहली लाइन में एक स्टार आ गया, फिर दूसरी लाइन में दो स्टार आ गए, तीसरी लाइन में तीन स्टार आ गया, चौथी लाइन में फोर स्टार आ गए, फिफ्थ लाइन में है ना फिफ्थ स्टार आ गए, सिक्स नंबर की लाइन में सिक्स स्टार आ गए, सेवन नंबर की लाइन में सेवन स्टार आ गए। तो ये आउटपुट की स्क्रीन जनरेट हो गई और ये अपना एक पिरामिड बन गया अपना प्रॉपर फॉर्मेट में। तो अगर अपन इसमें और कुछ चेंजेज करना चाहें, है ना, इसमें और भी अगर चेंजेज करना चाहें तो अब देखो ये तो ना स्टार का हो गया, अब अपन को है ना ये चाहिए, है ना। इस प्रोग्राम का आपने देख ही लिया कि ये प्रोग्राम्स का कोड कैसे बना। तो ये प्रोग्राम है ना, ये तो अपने कमेंट्स लिख दिया, ठीक है ना। ये आपका क्या चाह रहा हूँ, तो ये है ना बिगिन कमेंट्स को मैंने मल्टीपल लाइन कमेंट्स को के लिए स्लैश स्टार बिगिनिंग पे लगा दो और क्लोजिंग पे स्टार स्लैश लगा दो, और बीच में आप कितने भी लाइन लिख सकते हो। तो ये है ना कमेंट्स पार्ट हो गया यहाँ से लेके यहाँ तक का। फिर ये लाइब्रेरी फाइल से लिंकिंग हो गया ये वाला। फिर अपन ने है ना इंटीजर मेन लिखेंगे और लास्ट में यहाँ रिटर्न और लिख सकता हूँ मैं यहाँ पे, है ना, इंटीजर मेन है तो लास्ट में रिटर्न जीरो लिखो ना, यहाँ पे रिटर्न जीरो लिखेंगे अपने यहाँ पे रिटर्न जीरो। अब अपन को मान लो कि दूसरा फिगर चाहिए, ये अपन चाहते हैं कि स्टार की जगह इसको रन करके देख ले एक बार और वापस, तो रन करके देखोगे तो यहाँ पे है ना, फिर ये मैंने मान लो कि सिक्स रो दे दी अपन ने, तो सिक्स रो में ये पूरा ना कंप्लीट सही है, ये प्रिंट हो गया ये, ठीक है ना। अब अपन को दूसरा प्रोग्राम यूज करना है कि अपन इसकी जगह ये चाह रहे हैं, जैसे वन है ना, फिर यहाँ मेरे को सेकेंड लाइन में वन टू ये आना चाहिए, वन टू, थर्ड लाइन में है ना वन टू थ्री आना चाहिए, वन टू थ्री है ना। अभी फोर्थ नंबर की लाइन में वन टू थ्री फोर आना चाहिए। अब ये है ना फिफ्थ नंबर की लाइन में वन टू थ्री फोर आना चाहिए, फाइव आना चाहिए, है ना। अब ये कैसे प्रिंट करें, तो आपका कोड ऐसे कैसे रहेगा, ये लाइन ऐसे कैसे रहेगी, ये ऐसे कैसे रहेगी, ये ऐसे कैसे रहेगी, ये ऐसे कैसे रहेगी, कितने नंबर से पिरामिड बनाना चाहेंगे, है ना, कितनी लाइन बनाना चाहोगे, इनको इनपुट में ले लेंगे, ये आउटर लूप चला देंगे रो के लिए, है ना, कितनी रो की काउंटिंग करके अपने आप जनरेट कर देगा। फिर ये रो रो का नंबर लेके आएगा, ये कॉलम्स में उतने ही कॉलम्स चलाएगा। अब कॉलम्स से अपन को क्या चाहिए, अपन को है ना ये ये चाहिए अपन को, पहली लाइन में वन आना चाहिए, वन टू आना चाहिए। तो ये जे लूप कैसे चल रहा है, तो जे लूप आई पे डिपेंड है, आई का मान वन आएगा तो जे वन चलेगा ना, आई का मान टू आएगा तो जे वन टू चलेगा, आई का मान थ्री आएगा तो जे वन टू थ्री चलेगा, आई का मान फोर आएगा तो J one two three four five four तक चलेगा। तो अपन को करना कुछ नहीं है, यहाँ प्रिंटिंग चेंज करनी है अपन को। तो यहाँ पे थोड़ा सा गैप देने के लिए मान लो मैं यहाँ पे टू डी ले लेता हूँ, है ना, या थ्री डी ले लेता हूँ। थ्री डी का मतलब होता है एक वैल्यू को ये तीन कॉलम में यूज करेगा, तीन कॉलम में वैल्यू प्रिंट नहीं होती है तो स्पेस जनरेट कर देगा। और फिर मैंने यहाँ पे ना वो ले लिया यहाँ पे जे। अब देखें इसको रन करके, तो रन करके देखोगे तो इसको सेव कर लो, कंपाइल एंड रन।
अब मैंने यहाँ पे मान लो कि फाइव दे दिया, अब तुम देखो फाइव दिया तो ये रिजल्ट आ गया, है ना, ये रिजल्ट आ गया आपका। वन आ गया, वन टू आ गया, वन टू थ्री हो गया, one two three four four, four हो गया, one two three four five हो गया। किया कुछ नहीं है, सेम लॉजिक था, तो सेम लॉजिक को फिर अपन ने ना एक ये चेंज किया, बस मैंने ये लाइन में चेंज कर रहा हूँ ये वाली, तो इस लाइन को बदल देंगे तो अपन को डिफरेंट डिफरेंट एक पिरामिड मिल जाएगा। अब अपन को चाहिए कि जैसे ये भी हो गया अपना ना, फिर मेरे को नेक्स्ट चाहिए कि पहली लाइन में वन आ गया तो यहाँ टू आना चाहिए, यहाँ पे टू टू आना चाहिए, है ना, यहाँ पे थ्री थ्री आना चाहिए, यहाँ पे यहाँ पे थ्री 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 आना चाहिए, यहाँ पे फोर फोर आना चाहिए। अब तुम कहोगे ये कैसे लाऊं मैं, तो ये लाऊंगा तो सेम प्रोग्राम है, तो सेम प्रोग्राम है तो आप देखोगे कि ये आपका रो नंबर है, ये रो में कॉलम चलाएगा, ये प्रिंटिंग चल रही है मेरी जे। अब इनर लूप की वैल्यू क्या बन रही है, तो इनर लूप में तो अभी जो पहले चल रहा था वन आ गया, फिर वन टू आ गया, वन टू थ्री हो गया गया। अब आई क्या आएगा, वन लेके आया, तो मैं अगर ये आई है ना जे लूप में, इनर लूप में क्या चलेगा आई, इन इनर लूप में आई की वैल्यू क्या रहेगी, तो मैं आई को प्रिंट करा दूंगा, तो आई को प्रिंट करा दूंगा, ये दूसरा पैटर्न बन जाएगा। किया कुछ नहीं है मैंने, ये लाइन चेंज की है यहाँ पे, ये लाइन, तो ये इस लाइन को मैंने अगर चेंज किया तो फिर रिजल्ट भी चेंज हो जाएगा। अब इसको एग्जीक्यूट करो और कंपाइल एंड रन करके देखें। अब मैंने मान लो कि यहाँ पे सेवन लाइन डाल दी यहाँ पे, है ना, या एट डाल दिया, हाँ एट रो चाहिए मेरे को, एंटर किया तो आपके ये एट रो आ गई, तो ये देखो ना ये एट रो आ गई पूरी। तो इसका enter the number of rows eight, तो ये पूरा वन आ गया, टू टू आ गया, थ्री थ्री आ गया, फोर फोर आ गया। अगर गैप कर, कर कम करना चाहो तो वहाँ पे टू डी कर सकते हो, है ना। मैनुअल भी गैप देना चाहो तो परसेंट डी के बाद में एक स्पेस दे के प्रिंट करा सकते हो। अगर गैप को हटाना चाहो तो परसेंट डी लिख दो वहाँ पे प्रिंट अप में। तो इस तरह से अपन है ना ले सकते हैं अपन प्रोग्राम्स को। तो अपने तीन प्रोग्राम्स हो गए। अब चौथा प्रोग्राम्स देखें अपन, तो चौथा प्रोग्राम्स में अपन को है ना रेगुलर देखो कि अपन को यहाँ वन पे या प्रिंट हो गया, तो जैसे लाइन चेंज करेगा फिर ये टू और थ्री होना चाहिए, टू थ्री, फिर लाइन चेंज करेगा तो यहाँ पे फोर होना चाहिए, यहाँ पे फोर फाइव है ना सिक्स होना चाहिए। फिर जैसे ये सिक्स पे क्लोजिंग हुई तो नेक्स्ट लाइन में फिर ये सेवन से शुरू करेगा, एट आएगा, नाइन आएगा, टेन आएगा, है ना। अब अपन को ये कैसे चाहिए, अब ये ये करने के लिए अपन को ये तो पता है कि ये लूप में अपन बिल्कुल यहाँ लूप को तो अपन ऐसे स्थिर फिक्स रखेंगे, इससे ये पता रहेगा कि जितनी लाइन आएगी उतनी ही वैल्यू प्रिंट करेगा। तो लाइन और कितनी वैल्यू चाहिए तो अपन इस लूप को बिल्कुल भी है ना इसके साथ में वो वो नहीं करेंगे, मॉडिफाई मॉडिफाई नहीं करना लूप को, अपन को ओनली प्रिंट प्रिंटफ में ही चेंज करना है। अब ये तुम देख रहे हो ना, ये अपन के रेगुलर एक काउंटिंग है, ये पहले वन आ रहा है, फिर टू आ रहा है, थ्री आ रहा है, फोर आ रहा है, फाइव आ रहा है, सिक्स आ रहा है। तो ये क्या है, तो ये नेचुरल नंबर है। अब ये नेचुरल नंबर है ना, तो नेचुरल नंबर अपन कैसे बनाएं, तो अगर मैं आई की वैल्यू वन ले लूँ या है ना टी बराबर मैंने वन ले लिया और टी प्लस प्लस करता जाऊँगा मैं प्रिंटिंग में, तो अपने आप ये डिसाइड कर लेगा कितनी वैल्यू प्रिंट होगी। तो मैं यहाँ क्या करूँगा, एक नया वेरिएबल ले लेता हूँ, ये टी इक्वल वन ले लिया मैंने यहाँ पे, है ना। किया कुछ नहीं है, वन से शुरू कर रहा हूँ और रेगुलर फिर है ना प्रिंटिंग को यहाँ पे यूज करूँगा तो ये कितनी प्रिंट करेगा, लाइन में कितनी वैल्यू प्रिंट करेगा, तो ये डायरेक्ट है ना टी को प्रिंट करता जाएगा और प्लस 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 करता रहेगा। पहले टी प्रिंट करेगा फिर प्लस प्लस कर देगा। तो ये अपना है ना टी को प्रिंट किया प्लस प्लस कर दिया, टी को प्रिंट किया प्लस प्लस कर दिया। जितना ये कॉलम चलेगा ना, जैसे मान लो तीसरी रो चली तो तीसरी रो में टी का मान मतलब जो भी आया टी का मान है ना फोर आया, तो फिर फाइव करेगा सिक्स करेगा, सेम है ना, तीन बार चलेगा तीसरी रो के लिए। तो हर रो में ये टी बढ़ता रहेगा, फिर बढ़ के फिर ये लाइन चेंज करेगा, फिर रो चेंज होगी, तो टी तो जो प्रीवियस लाइन में लास्ट वैल्यू थी उसको इंक्रीमेंट लेता हुआ आगे रेगुलर चलता रहेगा। अब अपन इसको रन करा के देखें तो रन करा के देखेंगे तो यहाँ देखो ना एग्जीक्यूट पे गया, कंपाइल एंड रन किया। अब मैंने मान लो यहाँ पे नाइन नाइन दे दिया, नाइन दे दिया तो ये एकदम एग्जैक्ट फिगर आ गया। देखो ये पूरा आपका फिगर आ गया आउटपुट का कि मैंने नाइन दिया, वन आ गया, फिर टू थ्री आ गया, फोर फाइव सिक्स आ गया, सेवन फोर एट आ गया, तो ये पूरी वैल्यू आ गई, एग्जैक्ट अलाइनमेंट आ गया। तो इस तरह से अपन प्रोग्राम्स बना सकते हैं, है ना। तो अपन को करना कुछ नहीं था कि अपने पास पहला पहला जो ए वाला जो पोर्शन था, तो ए वाले पोर्शन में अपन ने ये लिखना है अपन को प्रिंट जो है ना इनर लूप में जो चल रहा है प्रिंट में स्टार लिखना है कोटेशन में स्टार, है ना, ये पहला है, पहला पार्ट प्रोग्राम इससे बन जाएगा। फिर दूसरा वाला जो प्रोग्राम था बी वाला पोर्शन है ना, उसमें कर, करना कुछ नहीं है अपन को कि उसमें अपन को प्रिंट ऑफ में परसेंट डी है ना, टू डी या थ्री डी करके, थ्री डी मतलब गैप के लिए मैं कर देता हूँ ना, स्पेस दे देता अपने आप में। फिर मेरे को यहाँ जे प्रिंट कराना था। तीसरे वाले प्रोग्राम्स में करना क्या था कि अपन ने जो तीसरा जो डायग्राम्स बनाना था, तो तीसरा डायग्राम बनाने के लिए अपन ने किया कुछ नहीं है, आई को प्रिंट करवा दिया यहाँ पे, है ना, या प्रिंट अप में अपन ने परसेंट थ्री डी करके कोटेशन को बंद किया और आई को प्रिंट करवा दिया मैंने। और चौथे प्रोग्राम से में अपन ने टी बराबर वन ले लिया, फोर्थ नंबर का जो ऑप्शन था अपना है ना, डी वाला जो ऑप्शन था, तो उसमें एक नया वेरिएबल अपन ले लेंगे, टी इक्वल वन ले लेंगे इंटीजर में। और फिर प्रिंटफ में करना कुछ नहीं है तुमको, प्रिंटफ में ये percent three D three D करके और टी को टी प्लस प्लस को प्रिंट करा दो, टी प्लस प्लस।
तो अपने पास है ना चार अलग अलग फॉर्मेट हो जाएंगे, ये चार पैटर्न्स आपको क्लियर समझ में आ जाना चाहिए। कोई ज़्यादा टिपिकल प्रोग्राम नहीं है जो समझ में नहीं आएगा। तो अपन को मेन तो नेस्टेड लूप की कंट्रोल को याद रखो कि कैसे प्रिंट करवाऊँ मैं इसको। तो अपना प्रोग्राम है ना बिल्कुल ईजी है। यहाँ पे डिस्प्ले है ना, तो अपन को क्या चाहिए ना उसी हिसाब से वैल्यू प्रिंट कर देगा। ठीक है ना, तो ये अपन ने रन करके देख लिया, लास्ट प्रोग्राम अपना ये रह गया ना। तो इस तरह से अपन प्रोग्राम कर सकते हैं। आज की क्लास को अपन यहीं पे एंड करेंगे। अच्छी लगे तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.